हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। और आज मैं बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार सी सब्ज़ी की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो आप एक बार बना लेंगे तो आप इसे बार-बार ज़रूर बनाएंगे। और ये सब्ज़ी है पालक से बनी हुई। तो ये मैंने धो लिया है दो तीन पानी से और धोकर छन्नी में अलग निकाल लिया था, तो इसका पा, सारा पानी सूख गया है। अब इसे हम रफली काट लेंगे, कैसे भी छोटे बड़े पीसेस में इसको कट कर लेना है। और फ्रेंड्स, अगर आपने ये सब्ज़ी एक बार बना ली तो सच में दोबारे तिबारे बार बार आप इसे बनाना चाहेंगे। ये इतना टेस्टी और मज़ेदार सा सब्ज़ी बनकर तैयार होगा। और इसकी एक खासियत है, आप थोड़े से पालक लेंगे तो भी ये आप पूरे परिवार के लिए सब्ज़ी बना सकते हैं। इसकी क्वांटिटी बढ़ जाएगी थोड़े से पालक से भी। तो चलिए, ये सारे पालक को मैंने कट कर लिया है। साथ में ये दो हरी मिर्चें स्लिट कर लिया है, ये भी साथ में जाएगी। अब हम पैन गरम कर लेते हैं, उसमें थोड़ा सा मूंगफली डालेंगे, लगभग दो चम्मच के बराबर। इसे रोस्ट कर लेंगे। उसके बाद जब ये भुन जाए तब हम डालेंगे इसमें एक बड़े चम्मच तिल का, सफ़ेद तिल यहाँ पे ले। और ये भी जब चटकने लग जाए, देखिए ये क्रैकल हो रहा है, तो उसके बाद हम डाल लेंगे एक बड़ा चम्मच इसमें बेसन का। अब इसे हमें अच्छे से भूनना है ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। तब तक हमें इसका भून इसको भूनते रहना है और लो फ्लेम पे ही भूने, इसका कलर हमें चेंज नहीं करना है। तो ये जब भुन जाएगा तो आप देख रहे हैं मसाले बिल्कुल डिफरेंट हैं, यूनिक हैं मसाले, तो टेस्ट कितना अमेजिंग आएगा। अब इन सबको हम मिक्सर ग्राइंडर में डाल देंगे और इसका पाउडर करेंगे। मसाला इसी से तैयार करना है हमें, तो इसको ग्राइंड कर लेते हैं। अब सेम पैन में थोड़ा सा तेल डालेंगे, बिल्कुल आधे चम्मच के बराबर, और ये स्लिट की हुई मिर्ची डाल देंगे और पाँच से छः लहसुन की कलियाँ यहाँ पे डाल देंगे। और इसे हमें बिल्कुल ब्राउन नहीं करना है, थोड़ा सा बस क्रैकल हो जाए तो ये जो हमने पालक कट करके रखा हुआ था इसमें डाल देंगे। पालक को हमें पकाना है। ये देखिए जितनी भी पालक है वो सब मैंने इसमें डाल दी है। तो एक गड्डी की पालक थी मेरी, वो पूरा डाल लिया है। और इसमें डंडियाँ मैंने नहीं रखी हैं पालक की, सिर्फ पत्ते पत्ते ही हैं। अब इसे पकाना है तब तक जब तक कि इसका पानी सूख जाए। तो नमक डाल लेंगे ताकि जितना पानी इसमें निकलना होगा निकल जाए और उस सारा पानी को हमें ड्राई कर लेना है। तो ये प्रोसेस चलता रहेगा। तो इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे मैं एक साइड दूसरी तरफ चढ़ा दूंगी और फिर बाकी का आगे का काम मैं करूंगी। तब तक ये देखिए इसमें नमक डालते ही काफ़ी सारा पानी रिलीज़ कर दिया है पालक ने। ये हमें ड्राई करना है। तो इसे दूसरी तरफ चढ़ाकर मैं एक और कढ़ाई चढ़ाऊंगी।
और उसमें डाल लेंगे दो बड़े चम्मच के लगभग तेल। कुछ भी आप डाल सकते हैं, सरसों तेल भी डाल सकते हैं यहाँ पे। और ये तड़का जाएगा इसमें धनिए का। तो धनिए को अच्छा से क्रश कर लेंगे ताकि अच्छा फ्लेवर आए। धनिया जब हाफ हाफ हो जाए तब हमें डालना है। थोड़ा सा जीरा डालेंगे तड़के में। तो आप देख रहे हैं मसाले भी हमने डिफरेंट डाले हैं और तड़के में भी हमने धनिया डाला है। तो बहुत ही यूनिक सी ये सब्ज़ी बनने वाली है। और ढेर सारा लहसुन चॉप किया हुआ, थोड़ी सी दो मिर्ची डाल दी है हमने। और साथ में डालेंगे सफ़ेद वाले वही वाले तिल, एक बड़े चम्मच यहाँ तड़के में भी डाल देंगे। तो है ना डिफरेंट सी रेसिपी, आप ज़रूर बनाइएगा अपने घरों में। और फ्रेंड्स अगर आपको पसंद आती है तो फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा, लाइक एंड सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। एक चॉप किया हुआ प्याज इसमें हमने डाल दिया है और इसे बस सौते करना है, बहुत ब्राउन हमें नहीं फ्राई करना है। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे दो से तीन टमाटर और जितनी भी हमें सब्ज़ी बनानी है उसके अकॉर्डिंग इसमें नमक डाल लेंगे। और ध्यान रहे कि हमने पालक में भी थोड़ा सा नमक डाला है तो उसी हिसाब से हमें डालना है। साथ में डाल लेंगे हल्दी। तो हमने ये धनिया जीरा का पाउडर साथ में ग्राइंड किया हुआ है वो डाल लेंगे, आप अलग-अलग से भी डाल सकते हैं। और साथ में ये कसूरी मेथी डाल लेंगे क्रश किया हुआ। तो इन सब मसालों को भून लेंगे अच्छे से। तो देखिए मसाले की क्वांटिटी धीरे-धीरे बढ़ रही है। अब इन टमाटर को हम पका लेंगे अच्छे से ढक कर। तो ये देखिए तेल भी अलग से सेपरेट हो रहा है और मसाले भी अच्छे से जो हमारे टमाटर हैं वो सॉफ्ट हो चुके हैं। तो इन्हीं सब चीज़ों से ग्रेवी हमारी तैयार होगी। साथ में हमने डाल दिया है लाल मिर्च, टेस्ट के अकॉर्डिंग आप अपनी हिसाब से डालिएगा जितना तीखा खाते हो। और उसके बाद ये जो भुना हुआ मूंगफली, तिल और बेसन था वो डाल लेंगे और उसके बाद अच्छे से चलाते हुए रहेंगे क्योंकि वो बेसन है चिपकता है, तो अच्छे से चलाना है। अब इसे अच्छे थोड़ी देर हम भून के उसके बाद ढककर पकाएंगे ताकि अच्छे से पक जाए ये सारे मसाले और ऑयल हमारा सेपरेट हो जाए। तो ये देखिए मसाले लगभग भुन गए हैं और फिर भी ये नीचे से तली में लग रहा है तो हल्का हल्का पानी डालेंगे पहले इसे। एक साथ इकट्ठे पानी नहीं डालना है, नहीं तो गुठलियाँ बन जाएंगी। पहले थोड़ा सा पानी डाल के इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से ताकि जो गुठलियाँ ना बने, अच्छे से हम क्रैक कर लेंगे सारी गुठलियों को। उसके बाद ही ग्रेवी के अकॉर्डिंग इसमें पानी डाल लेंगे। और अब जो हम हमने ये पालक रखा था जिसका हमने सारा पानी ड्राई किया है, पका लिया है इसे फिफ्टी परसेंट तक, तो वो पालक को हम इसमें डाल लेंगे।
देखिए ये पालक लग रही है बिल्कुल थोड़ी सी, लेकिन सब्ज़ी हमारी बनकर तैयार ऐसी होगी कि आप पूरे परिवार मिलकर आराम से खा सकें, क्योंकि ये ग्रेवी वाली पालक की सब्ज़ी है और टेस्ट बिल्कुल यूनिक है। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा अपने घरों पे। रोटी, चावल, पराठा, पूरी, नान किसी चीज़ के साथ भी इस सब्ज़ी को खाएंगे तो बहुत ही अलग सा टेस्ट आएगा। तो अब चलिए ग्रेवी के हिसाब से मैंने पानी डाल दिया, ढककर इसे एक उबाल आने देते हैं। तो उबल चुकी है हमारी सब्ज़ी अच्छे से, बस एक दो उबाल आना ही ज़रूरी है, उसके बाद ये तैयार है हमारी सब्ज़ी। बस इसमें एक जादुई सा तड़का हम इसमें डालेंगे, तब जाकर हमारी ये सब्ज़ी बहुत ही डिफरेंट और यूनिक हो जाएगी। तो चलिए तड़का पैन में डाल लेंगे हम थोड़ा सा ऑयल और इसमें डालेंगे फिर से हम एक बड़े चम्मच के लगभग चॉप्ड किया हुआ लहसुन। लहसुन इसमें बहुत अच्छे से डालना है हमें इस सब्ज़ी में। और ये जब लहसुन अच्छे से भुन जाए, इसका फ्लेवर आने लगे, उसके बाद हम फिर से एक चम्मच भर के इसमें डालेंगे तिल। तो लहसुन और तिल आपने देखा दो से तीन बार यहाँ पे तीन बार यूज़ किया जा रहा है, तो बहुत ही डिफरेंट सा टेस्ट होने वाला है इस सब। ये भुने हुए तिल, मूंगफली और बेसन जाता है और साथ में आएगा लहसुन और धनिए का फ्लेवर, तो बहुत ही यूनिक राजस्थानी स्टाइल की टेस्ट इसमें आने वाली है। और जब ये उतार लेंगे हम तब डालेंगे इसमें थोड़ी सी लाल मिर्च, कश्मीरी लाल मिर्च, ताकि सब्ज़ी देखने में भी बहुत ही सुंदर सी लगे। तो इसके ऊपर हम ये तड़का डालेंगे और बस तैयार है हमारी ये डिफरेंट सी पालक की ग्रेवी, यूनिक स्टाइल पालक की सब्ज़ी है। फ्रेंड्स, आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और एक प्यारा सा कमेंट हमें हमारे मोटिवेशन को बढ़ाने के लिए आप ज़रूर दीजिए। चलिए फ्रेंड्स, मैंने इस रेसिपी को रोटी के साथ सर्व किया है। आप चाहें तो चावल, पूरी, पराठा, नान किसी के साथ भी सर्व, और अच्छी लगे तो फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। मैं मिलती हूँ फिर नेक्स्ट रेसिपी में किसी और अमेजिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।